हाय एवरीवन, तो यार आज मेरे लिए एक बहुत ही बड़ा दिन है। जिस चीज़ पे मैं पिछले साढ़े तीन महीने से काम कर रहा था, फाइनली वो चीज़ लॉन्च के लिए रेडी है। तो आज हम अपना प्लेटफॉर्म लॉन्च करने वाले हैं और इस प्लेटफॉर्म का सिर्फ एक ही एम है कि आप लोगों के लिए डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिदम को आसान बनाया जाए। अब यार मेरे टाइम पे मुझे क्या प्रॉब्लम आती थी कि बहुत सारे रिसोर्सेज अवेलेबल थे और मुझे पता नहीं चलता था कि कहाँ से स्टार्ट करना है, कहाँ पर ख़त्म करना है। कई बार लगता था कि एक पर्टिकुलर टॉपिक पे हम ज़्यादा टाइम तो स्पेंड नहीं कर रहे हैं, और कई बार लगता था कि यार इस टॉपिक में कहीं कुछ छूट तो नहीं रहा है। तो इन्हीं सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हुए यहाँ पर जो कोर्सेज बनाए गए हैं वो बहुत ही कंसाइज, ऑर्गेनाइज्ड और कंप्लीट कोर्सेज हैं। मतलब ये आपके सारे वैरायटी ऑफ प्रॉब्लम्स को कवर कर देंगे। मान लो रिकर्जन एक टॉपिक है, रिकर्जन में जितने भी हमारे टाइप्स ऑफ प्रॉब्लम बन सकते हैं वो सारे कवर हो जाएंगे। तो इस तरीके से कोर्सेज बनाए गए हैं। लेकिन यार जब ये वर्ड कोर्सेज सामने आता है तो हमें लगता है कि फ़ीस कितनी होगी। तो एक काम करो यार, आप लोग एक नंबर गेस करो कि कितनी फ़ीस हो सकती है, एंड then video में कुछ मिनट बाद आपको पता चल जाएगा कि कितनी फ़ीस एक्चुअल में है। तो अभी आपको प्लेटफॉर्म का एक बढ़िया सा टूर देते हैं। तो ये है हमारी क्यूट सी वेबसाइट और बहुत ही क्लीन इंटरफेस मैंने यहाँ पर रखा हुआ है। Welcome to LeetCoding by Fraz. और हम यहाँ पर क्या सीखने वाले हैं? Data structures and algorithm by practicing all patterns of problem with the help of videos and clean articles. अब ये वीडियोस एंड क्लीन आर्टिकल्स क्या हैं ये आपको अभी पता चलेगा। फिर मेरे बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन है और नीचे हमारे स्टूडेंट्स के कुछ कमेंट्स हैं, प्यारे प्यारे कमेंट्स। और टॉप पे आपको तीन चीज़ें दिख जाएंगी, डेटा स्ट्रक्चर्स के courses, subjects and D S A sheet. Projects भी बहुत जल्दी आने वाला है और सब्जेक्ट्स में भी बहुत सारे सब्जेक्ट्स इंक्लूड होने वाले हैं। अभी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग है, तो एक एक करके इन सभी चीज़ों को देखते हैं। D S A कोर्सेज, तो D S A कोर्सेज खोलते ही यहाँ पर लिखा है let's start D S A today. इसका मतलब ये है कि आप लोगों को प्रोकेस्टिनेट नहीं करना है, आप लोगों को आज ही data structures and algorithm start करने हैं, ठीक है। अब बहुत सारे लोग मुझसे पूछ रहे थे कि भैया लेक्चर्स क्यों नहीं आ रहे हैं, तो आपको दिख रहा होगा सामने कि किस चीज़ में मेहनत चल रही थी फिलहाल। और अभी आपको दिखाते हैं आर्टिकल्स। अब हम लोग Linked-List खोलते हैं। Linked-List में टोटल हमारे पास चौबीस एपिसोड्स हैं और हर एक एपिसोड में एक आर्टिकल है, वीडियो एक्सप्लेनेशन है, प्रॉब्लम लिंक है। अब ये बाहर क्यों दिया गया है? The reason is कि कुछ लोग ना पहले प्रॉब्लम को ट्राई करना चाहते हैं, फिर वो लोग आर्टिकल जाके रीड करेंगे। तो हमने प्रॉब्लम का लिंक बाहर दे दिया है, आप लोग प्रॉब्लम पे जाओ, प्रॉब्लम को रीड करो, ट्राई करो सॉल्व करने का। तो दो चीज़ें होंगी, या तो आपसे प्रॉब्लम हो जाएगी या तो आपसे प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपसे प्रॉब्लम हो जाती है, in that case don't get over confident. बहुत सारी अप्रोचेज होती हैं, कोई भी अप्रोच आपसे मिस हो सकती है, and it is important that you know each and every approach, ठीक है। अगर आपसे नहीं होता है, don't get under confident, अपने आप को बुरा फील मत करना, because now you are going to learn something new. आपको कुछ नया सीखने को मिलने वाला है। That's how I use to explain to myself जब मेरे से कुछ नहीं होता था, तो यार अब मुझे कुछ नया सीखने को मिलने वाला है, that will be interesting, ठीक है। इस तरीके से आप लोगों को सोचना है। फिर आप लोग आर्टिकल पे आएंगे, लेक्चर टेन का आर्टिकल खोलेंगे, इस पर क्लिक करके, लेक्चर टेन पे क्लिक करके आप लोग यहाँ पर एक बहुत ही क्लीन, बहुत ही प्यारा सा ऑर्गेनाइज्ड आर्टिकल मिल जाएगा, जहाँ पर आप लोगों को पहली अप्रोच बताई जाएगी, iterative approach explained with the help of diagrams. उसके बाद एक कोड, ठीक है, अभी जो कोड है C plus plus, Java, Python, JavaScript बहुत जल्दी आने वाला है यहाँ पर। तो with the help of comments ये जो अप्रोच आपको ऊपर एक्सप्लेन की गई है उसी अप्रोच को नीचे इंप्लीमेंट किया गया है, बट इंप्लीमेंट करते करते बताया भी गया है कि हम लोगों ने ऊपर ये पढ़ा था, तो that is how we are implementing this, ठीक है। ये चीज़ पूरा कमेंटेड है and you can copy this. ये कोड आप लोग जाके यहाँ पर पेस्ट भी कर सकते हैं और ये आपका यहाँ पर चल जाएगा, सबमिट हो जाएगा, ठीक है। तो बिल्कुल सिंक में है चीज़ें। जो चीज़ आपको वीडियो में दी गई है वो आपको आर्टिकल्स में दिख जाएगी, जो चीज़ आपको आर्टिकल्स में दी गई है वो आपको कोड में दिख जाएगी, और ये जो कोड है ये आपका एज it is submit भी हो जाएगा, ठीक है। तो बहुत मज़ा आने वाला है इनको करने में। This is the article. Then second approach भी बताई गई है, सेकंड अप्रोच का भी एक्सप्लेनेशन दिया गया है, उसका भी कोड दिया गया है, स्पेस टाइम कॉम्प्लेक्सिटी भी बताई गई है, और फाइनली आपको मिल जाएगा नीचे एक वीडियो लेक्चर। अभी वीडियो लेक्चर देख के आप लोगों को मज़ा आ जाएगा। बहुत ही अच्छे से मैंने मेहनत करके वीडियो लेक्चर्स बनाए हैं और बहुत सारे और टॉपिक्स पे वीडियो लेक्चर्स आने वाले हैं, ठीक है। तो इन टोटल आप लोगों को यहाँ पर लेक्चर के नोट्स मिल गए फॉर रिवीजन, प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिल गए, वीडियो एडिटोरियल्स मिल गए for better understanding, space time complexity analysis मिल गया, कोड्स मिल गए सारी लैंग्वेजेस में। तो अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि यार इसकी फीस कितनी है, तो मैंने आपसे एक फिगर गैस करने के लिए बोला था एंड I hope कि आपने बहुत बड़ा फिगर गैस नहीं किया होगा। तो ये सब कुछ, ये आर्टिकल्स, ये लेक्चर्स, ये सब कुछ आपको फ्री में मिलने वाला है। The only commitment that I want from your side is कि यार आप डेडिकेशन से ये सब कुछ फॉलो करना, बीच में कुछ छोड़ना मत, बीच में चीज़ों को छोड़ना मत, because हमारी टेंडेंसी होती है कि हम लोग चीज़ों को आधा अधूरा छोड़ देते हैं, ठीक है। तो don't do that. और यहाँ पर देखो सिंपल लैंग्वेज में लिखा हुआ है, these articles are easy and I try to keep things in a in a way that you don't get stuck. आप स्टक नहीं होंगे तो आपके छोड़ने के चांसेस, आपके डीमोटिवेट होने के चांसेस भी कम हो जाएंगे, ठीक है। तो आप लोग अपनी तरफ से बस मेरे को अपनी डेडिकेशन दे दो। ये सारे आर्टिकल्स फ्री हैं, ज़्यादा मेरी कॉस्ट इसमें लगी भी नहीं है। Domain, hosting and website maintenance and articles वगैरह में जो भी कॉस्ट लगी है वो लगी है, that I can handle very well from my side and just try to be consistent here, ठीक है। अब ये जो चीज़ आपके सामने है ये बहुत ही सिंपल है, इससे सीखना बहुत सिंपल है। आपके पास वीडियोज़ हैं, आपके पास आर्टिकल्स हैं, आपके पास नोट्स मिल जाएंगे। तो अभी हम लोग सब्जेक्ट पे चलते हैं और सब्जेक्ट्स में सब्जेक्ट्स हम लोग इंक्लूड करेंगे। अभी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग हो चुका है इंक्लूड, इसमें आठ चैप्टर्स हैं। अभी चैप्टर्स बहुत बड़े नहीं है, बहुत छोटे चैप्टर्स हैं। I think introduction to O O Ps will be the largest chapter. तो यहाँ पर आपको इंट्रोडक्शन बताया गया है, इसलिए थोड़ा सा लार्ज है। तो इनकैप्सुलेशन खोल के देखेंगे, बहुत छोटा सा चैप्टर है।
यहाँ से आप प्रीवियस नेक्स्ट भी कर सकते हैं, नेक्स्ट वाले चैप्टर पे जा सकते हैं, प्रीवियस वाले चैप्टर पे आ सकते हैं। तो बहुत छोटे छोटे चैप्टर्स बनाए गए हैं so that you don't lose interest, और यहाँ पर रियल लाइफ एग्जाम्पल लिए गए हैं so that these notes remain in your mind, ठीक है, ये आपके दिमाग में रिटेन भी रहें। Because पढ़ाने का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट ये भी है कि जो इन्फॉर्मेशन आपको दी जा रही है ना, वो आपके दिमाग में रहना चाहिए, वो आपको इस तरीके से एक्सप्लेन करें हम कि वो चीज़ आपके दिमाग में बैठ जाए। That's what I have tried in the articles, जो हमारे कोर्सेज के आर्टिकल्स हैं डीएसए वाले, उनमें भी यही सेम चीज़ ट्राई करिए और यहाँ पर भी सेम चीज़ ट्राई करिए, ठीक है। फिर आपको फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस मिल जाएंगे और एक क्विज मिल जाएगा नीचे, ठीक है, क्विज ज़रूर देना जाकर। फाइनली आती है हमारी डीएसए शीट। अब इस शीट में मैंने टू फिफ्टी क्वेश्चंस इंक्लूड किए हैं and don't skip even a single question from this sheet. इस शीट में से एक भी क्वेश्चन आप लोग स्किप मत करना, because यहाँ पर एक भी क्वेश्चन फालतू नहीं है। अगर फालतू होता तो मैं यहाँ से उसको निकाल देता, ठीक है। मैंने टोटल फोर्टीन हंड्रेड क्वेश्चंस किए हुए हैं, LeetCode स्पेसिफिक platform की बात बता रहा हूँ, वहाँ पर लगभग मैंने फोर्टीन हंड्रेड क्वेश्चन किए हुए हैं और उन सभी का क्रक्स लेकर के, उन सभी में से सबसे अच्छे प्रॉब्लम्स निकाल करके, सो that आपकी पूरी वैरायटी कवर हो जाए, सारे Algorithms कवर हो जाएं, मैंने ये ढाई सौ क्वेश्चंस निकाले हैं और बहुत चुन करके उनको यहाँ पर कलेक्ट किया है। तो ये तो डेफिनेटली आप लोग करेंगे, ठीक है। So this is the platform. And एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो रह जा रही है, that is get a free class. अब आप लोग जाके एक फ्री सेशन बुक कर सकते हैं मेरे साथ, मैं ग्रुप्स में आपके साथ इंटरेक्ट कर लूँगा, इंडिविजुअली तो पॉसिबल नहीं हो पाएगा, छोटे छोटे ग्रुप्स बना करके आप लोगों के साथ इंटरेक्शन कर लेंगे, ठीक है। So yes, you can book a free class with me, live class होगी जिसमें this will be kind of a guidance session, जिसमें आपको गाइड कर दूंगा प्रॉपरली कि आपको क्या करना है, कैसे करना है। So yes, I am more than excited to interact with you all and I hope ये जो हमने प्रोडक्ट बनाया है इतनी मेहनत करके, और मेरी जो पूरी टीम है उन्होंने मेहनत करी है इसमें, वैसे मेरी टीम बहुत छोटी है लेकिन बहुत अच्छे लोग हैं उस टीम में, तो हम सभी की मेहनत सफल हो जाएगी अगर आप लोग इन आर्टिकल्स को अच्छे से कर लेते हैं तो, ठीक है। बाकी फीडबैक्स कमेंट्स में ज़रूर बता देना, वेबसाइट पे जाओ, एक्सप्लोर करो, कमेंट सेक्शन में फीडबैक्स बताओ कि आपको वेबसाइट कैसी लगी, एंड जो भी आपके फीडबैक्स होंगे, जो भी हमें इंप्रूवमेंट लगेगा, we will do that improvement. और कंटेंट भी रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे, लेक्चर्स भी रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे, because अब मेरे सर पे से एक बहुत बड़ा काम हट गया है, वेबसाइट आ गई है जिसमें मैं तीन महीने से बिजी था, so I can work on my content now. और चैनल पे बहुत कुछ और एक्साइटिंग आने वाला है, तो stay connected. If you are new here, subscribe to the channel, do check out the website and let us meet in the next video. Bye bye.